ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। Story name is Ishqbaaz session 2 and this story is begin from chapter 307 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। और उसे जीवा का दिया हुआ धोखा याद कर उसे पर गुस्सा भी आ रहा था क्योंकि उसने कभी उसे भाई कहा था, लेकिन फ़िलहाल सिचुएशन को मद्देनजर रखते हुए अपने चेहरे पर थोड़े शौकन रिएक्शन लाते हुए मासूम सा चेहरा बने। उसे ऊपर से नीचे तक हैरानी से देखते हुए बोली, कार्तिक भैया, यह मैं क्या देख रही हूँ आप और जीवा और आज आप यहाँ मुझे मारने आए हैं क्या? सचमुच क्या आप अपनी आशी को मार देंगे? आशी का मासूम चेहरा देखकर जीवा अपने चेहरे पर तिरछी मुस्कान लाते हुए बोला, I am sorry आशी, लेकिन तुम्हें मरना होगा क्योंकि मेरे बॉस ने मुझे यही ऑर्डर दिया है और मेरे सामने यह मासूम चेहरा बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यह मुझे कमज़ोर नहीं कर सकता, तो गुड बाय आशी। इतना कहकर जीवा ने अचानक ही एक गन फायरिंग की, जिसके बाद अचानक ही आशी और युवान इकट्ठे चिल्ला उठे, नहीं आ। और युवान ने अचानक ही घबराते हुए अपनी आंखें बंद कर ली। इस वक्त उसका चेहरा एक अजीब भी इमोशन और डर के मारे तमतमा रहा था और आशी वह अचानक ही फ्लो पर नीचे बैठ गई और वहां कुछ पल के लिए सन्नाटा छा गया कि तभी अचानक ही वहां कई सारे लोगों के पैरों की आहट सुनाई दी, जिसे सुनकर युवान और आशी का ध्यान सामने गया, जहां जीवा अपने चेहरे पर एटीट्यूड स्माइल लिए उन दोनों को देख रहा था। जीव के चेहरे पर स्माइल देखकर आशी और युवान उसे हैरानी से देखने वालों की तभी अचानक की कई सारी बॉडीगार्ड्स की भीड़ को चिढ़ते हुए वहां एक बहुत ही डार्क और रुबाबदार पर्सनैलिटी आकर खड़ा हो गया, जिसे देखकर आशी की आंखें फैल गई, लेकिन उसका खून अंदर ही अंदर खोलने लगा। युवान के चेहरे पर भी कोल्ड एक्सप्रेशन आ चुके थे। आशी ने देखा उसके सामने लगभग सिक्स फुट टू इंच एक मस्कुलर बॉडी वाला एट पैक इंसान, जिसकी उम्र लगभग फिफ्टी साल होगी। आंखों पर ब्लैक शेड, सर पर हैट, दांतों के बीच साइड में दबा हुआ सिगार, चेहरे पर हल्की फ्रेंच बियर्ड जिसमें कुछ बाल सफेद हो चुके थे, लेकिन चेहरे का ऑरा इतना खतरनाक जिसे देखकर ही इंसान की रूह कांप जाए। उसका स्टाइल और एटीट्यूड काफी खतरनाक लग रहा था, बिल्कुल किसी माफिया की तरह। और इसे देखते ही आशी को एक पल नहीं लगा पहचानने में। आशी ने अपनी जिंदगी में पहली बार उस शख्स को अपने सामने देखा था जिससे वह दुनिया में सबसे ज्यादा नफरत करती थी, और यह कोई और नहीं बल्कि युवान खन्ना का बाप माफिया किंग विवान खन्ना था, जो उसकी फैमिली और खुशियों के अंत का कारण था। इसे देखते ही आशी के खून में एक उबाल आने लगा था। उसके हाथों की मुट्ठियां कस गई थी और माथे, गले और कानों की कनपटी के नस फूलने लगे थे। आशी का दिल किया कि वह अभी और इसी वक्त एक कटार लेकर उस इंसान का गला काटकर फ्लो पर फेंक दे। आशी दांत पीसते हुए अचानक ही अपनी जगह से उठकर खड़ी हुई कि तभी उसके चेहरे की एक्सप्रेशन को जीवा ने पहचान लिया था। जीवा यानी आशी का भाई अंश अचानक ही मामले को संभालने के लिए तुरंत ही अपनी रुबाबदार आवाज में बोला, क्या हुआ, डर गए? आए तो था तुम लोगों को यहाँ खत्म करने, लेकिन माफिया किंग का ऑर्डर आया कि तुम लोगों को मारना नहीं है, इसलिए अपना प्लान बदलना पड़ा। वैसे मारना पड़ेगा माफिया किंग, आज मैंने पहली बार आपकी बेटे की आंखों में एक अलग से डर देखा है। खैर मेरा काम यहाँ खत्म हुआ, पर मुझे ये समझ नहीं आता आपने इस लड़की को छोड़ क्यों दिया, आप तो इसे मारने वाले थे। और जीवा के पूछने पर विवान खन्ना काफ़ी डार्क और यह उन दोनों की तरफ देखते हुए बोला, हाँ मैं इसे मारना चाहता था क्योंकि मुझे इसके खिलाफ कुछ गलतफहमियां हुई थी, लेकिन अब मुझे एहसास हो गया है कि मुझे बहुत बड़ी गलती हो गई। आशी बेटा I am so sorry, तुम्हें मेरी वजह से बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। अब विवान अपने गुंडों की तरफ देखते हुए बोला, बेवकूफ़ों देख क्या रहे हो, छोड़ो उन दोनों को। विवान के ऑर्डर पर सभी गुंडों ने आशी युवान को छोड़ दिया जो कि उन्हें घेर कर खड़े थे। अब विवान जल्दी से आशी के सामने आकर उसे अपने सीने से लगाते हुए उसे माफ़ी मांगते हुए बोला, आशी बेटा I am so sorry, तुम्हें ज़्यादा प्रॉब्लम तो नहीं हुई ना, प्लीज़ अपने अंकल को माफ़ कर दो। अचानक ही विवान के बदले हुए और को सुनकर आशी हैरानी से उसकी तरफ देखने लगी कि तभी युवान जल्दी से आगे जाकर आशी का हाथ पकड़कर उसे झटके से अपने पीछे खींचता है और आशी को अपने पीछे छुपकर खुद आगे आते हुए बोला, डैड अभी आपका कौन सा नया नाटक है, पहले आप क्यूटी पाई को मारने का ऑर्डर देते हैं और अब उससे माफ़ी मांग रहे हैं, क्या मैं जान सकता हूँ अचानक आपका दिल कैसे बदल गया? और अपने बेटे की बात को सुनकर विवान उसे घूरते हुए कोल्ड वॉइस में बोला, क्योंकि मुझे गलतफहमी हुई थी, मुझे लगा कि यह मेरे दुश्मनों से मिली हुई है, लेकिन आज जब मुझे यह एहसास हुआ कि मैं अपनी इकलौती भतीजी को हमेशा हमेशा के लिए को दूंगा तो मुझसे रहा नहीं गया और मुझे आना पड़ा। युवान तुम मुझे बहुत अच्छे से जानते हो, मैं लाख बुरा सही लेकिन मुझे भी रिश्तों की कदर है। आशी मेरे इकलौते स्टेप ब्रदर की बेटी है और उसकी मॉम मेरी बचपन की दोस्त, तो भला मैं अपनी इकलौती रिलेटिव को कैसे खोल सकता हूँ, वह मेरे लिए मेरी बच्ची की तरह है, इसलिए मैंने अपना फैसला बदल दिया। मुझे मालूम है आशी को मेरे खिलाफ कुछ गलतफहमियां है, उसे लगता है कि मैं उसके डैड और मॉम को मारा है, पर उसे नहीं पता कि मैं ऐसा कुछ नहीं किया, बल्कि हमारे खिलाफ बहुत बड़ी साजिश हुई थी। उसके मॉम डैड को मारने वाला, उसकी फैमिली को ख़त्म करने वाला मैं नहीं बल्कि कोई और है। इसके बारे में मैं आशी को ज़रूर बताऊंगा, लेकिन फिलहाल यह सही वक्त नहीं है। और जहां तक बात है तुम दोनों की शादी की, तो बेटा अब मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ, तुम आशी से शादी करो और उसे मेरे घर की बहू बनाओ। अब मैं उसे दर बदर की ठोकरें खाते हुए नहीं देख सकता। अब वह मेरे घर की बहू बनेगी, मेरे घर की इज्जत विवान खन्ना की इज्जत बनेगी। चलो पंडित जी शुरू हो जाओ। और विवान की बातों को सुनकर युवान के चेहरे पर एक मुस्कान आ गई। वह जल्दी से अपने डैड के गले लगाते हुए खुश होकर बोला, सच डैड, आप मेरी क्यूटी पाई को अपनी बहू के रूप में एक्सेप्ट कर रहे हैं, कहीं मैं कोई सपना तो नहीं देख रहा या फिर यह आपकी कोई चाल तो नहीं? देखिए डैड, अगर ऐसा है तो मैं आपसे बस इतना कहना चाहूँगा कि प्लीज़ ऐसा वैसा कुछ भी करने की कोशिश मत करना, मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकता हूँ लेकिन अपनी क्यूटी पाई को खतरे में नहीं। आज आपने जो किया वह आगे से कभी नहीं होना चाहिए, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इन शब्दों को कहते हुए युवान काफ़ी सीरियस लग रहा था और उसके चेहरे की एक्सप्रेशन देखकर आशी तो बस हैरानी से उसे देखती रह गई कि तभी विवान अपने बेटे के गालों पर थोड़ा थपथपाते हुए बोला, कम ऑन युवान, तुम कैसी बातें कर रहे हो? क्या तुम अपने डैड पर शक कर रहे हो? बेटा तुम अच्छे से जानते हो तुम्हारी खुशी से बढ़कर मेरे लिए कुछ भी नहीं है, और जहाँ तक बात है चाल चलने की, तो अगर मैं चाहूँ तो अभी और इसी वक्त तुम्हारी क्यूटी पाई खत्म कर सकता हूँ और तुम चाह कर भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा क्योंकि तुमसे ज़्यादा इसकी जान मेरे लिए इम्पोर्टेंट है। भाई आखिर हम लोग रिश्तेदार जो है और मुझे खुशी है कि तुम दोनों एक दूसरे के होने वाले हो। आज मेरे मरे हुए स्टेप ब्रदर अक्षत जिंदल और मेरी दोस्त स्माइली की आत्मा को बहुत शांति मिल रही होगी। आखिर उनकी बेटी अब हमारे घर की बहू जो बनने वाली है, तो बस अब टाइम वेस्ट नहीं करते और यह शादी कंप्लीट करते हैं। पंडित जी सुना नहीं आपने शादी के मंत्र पढ़िए। और विवान की बात सुनकर पंडित जी शादी के मंत्र पढ़ते ही लगे थे कि तभी आशी दिल ही दिल में गुस्से में अपने आप से बोली, शादी और मैं my food, तुम लोगों के घर में शादी की खुशियां नहीं बल्कि मौत का मातम होगा। अब देखो यह आशी अक्षत जिंदल क्या करती है। दिल ही दिल में ये बातें कहकर आशी अचानक ही मासूम सा चेहरा बना लेती है और घबराकर अचानक ही पैनिक करते हुए रोते हुए वह शादी से इनकार करने लगी और ऐसे करते करते वह अचानक ही बेहोश हो गई। इसके बाद युवान और विवान हैरानी से उसे देखने लगे, लेकिन जीवा के चेहरे पर एक इविल स्माइल थी। लगभग टू घंटे बाद आशी की आंखें एक बहुत ही खूबसूरत से कमरे में खुली जहां डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट करते हुए सामने खड़े युवान और विवान से बोली, देखिए लगता है ये स्ट्रेस के कारण बेहोश हो गई है, पर फिलहाल मैं मेडिसिन दे दी है, ये जल्दी ही ठीक हो जाएंगी, मैं चलती हूँ। डॉक्टर के जाने के बाद युवान और विवान परेशान होते हुए आशी के पास बैठे। आशी बेटा तुम ठीक तो हो, तुम इतना स्ट्रेस क्यों लेती हो? देखो बेटा मैं जानता हूँ कि तुम्हारे दिल में हम लोगों के लिए कुछ गलतफहमियां है, लेकिन तुम मुझे थोड़ा वक्त दो, मैं तुम्हें यकीन दिला दूंगा कि हम लोगों ने तुम्हारी फैमिली के साथ कुछ भी नहीं किया, बल्कि तुम्हारे गुनहगार वह लोग हैं जिन्हें तुम अपना मानती हो। अरे तुम तो मेरे भाई की आखिरी निशानी हो, भला हम तुम्हें नुकसान कैसे पहुंचा सकते हैं।
और यह सुनकर आशी मासूम सा चेहरा बनाकर रोते हुए बोली, नहीं, मुझे आपकी बातों पर यकीन नहीं है, अगर आप सच कह रहे हैं तो पहले ये साबित कीजिए और रही बात युवान से शादी की तो मैं ये तब तक नहीं करूँगी जब तक मुझे आप लोगों पर यकीन नहीं हो जाता। क्या सोचा है, क्या झूठ है, मुझे तो कुछ भी नहीं पता, मैं तो बहुत कंफ्यूज हो रही हूँ। ऐसा कहते हुए आशी अपना सर पड़कर एक बार फिर चक्कर आने का नाटक करने लगी और उसकी बातों को सुनकर युवान गुस्से से आशी के कंधे को पड़कर उसे अपनी तरफ करते हुए बोला, क्यूटी पाई, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? तुम मुझसे शादी नहीं करोगी, मैंने तुम्हें पहले भी कहा था, सच चाहे जो भी हो लेकिन तुम्हें मेरा होना होगा, तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी, समझी तुम? और युवान की बातों को सुनकर आशी रोते हुए बोली, नहीं, तुम मेरे साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते, अगर तुमने मुझसे जबरदस्ती करने की कोशिश की तो मैं यहाँ से भाग जाऊंगी, वरना अपनी जान दे दूंगी, समझे? क्योंकि मैं अपनी फैमिली के मर्डर के बेटे से शादी कभी नहीं करूंगी, इसीलिए तुम पहले अपनी फैमिली की बेगुनाही साबित करो, समझे? और आशी की बात को सुनकर युवान एक बार फिर आशी पर गुस्सा करने ही वाला था कि तभी विवान युवान को आशी से अलग करते हुए बोला, युवान ये क्या कर रहे हो तुम, पागल हो गए हो क्या? खबरदार जो मेरी बच्ची के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की, अगर वह तुम्हारे साथ फिलहाल शादी नहीं करना चाहती तो कोई बात नहीं, हमें उसकी कंडीशन समझनी होगी। मुझे मालूम है कि हम पर भरोसा करना उसके लिए कितना मुश्किल है, क्योंकि वह हमें गुनहगार समझती है। मुझे दुख इस बात का नहीं है कि यह मुझे गुनहगार समझती है, बल्कि दुख मुझे इस बात का है कि मैं अपनी बच्ची के लिए कभी कुछ नहीं कर पाया। उसका इकलौता अंकल होने के कारण मेरा फर्ज था उसका ख्याल रखना, जो मैं अपना फर्ज नहीं निभा पाया, और आज मेरे दुश्मनों ने ही इसके कान मेरे खिलाफ भर दिए हैं। ये तो बच्ची है, इसकी कोई गलती नहीं है। आशी बेटा जो बिगड़ गया मैं उसे सुधार तो नहीं सकता, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा कि तुम्हारा भरोसा जीत सकूं और अपने आप को बेगुनाह साबित कर सकूं, इसलिए मैं तुमसे वादा करता हूं जब तक तुम नहीं चाहोगी तुम्हारी शादी युवान से नहीं होगी। और अब तुम हमारे साथ हमारे विला रहोगी, जहां तुम्हें फुल सिक्योरिटी मिलेगी और तुम्हें वह लाइफस्टाइल मिलेगी जिसकी तुम हकदार हो। बिल्कुल एक प्रिंसेस की तरह अब तुम मुझे अंकल कहोगी और तुम मेरी जिम्मेदारी हो। ठीक है, चलो हमारे साथ हमारे विला। टू घंटे बाद the king villa, Vivaan Khanna का विला जो एक भूल भुलैया की तरह है, जहां पहुंचना है सबके लिए इम्पॉसिबल है। इस विला में कई राज छुपे हैं जिसे आज तक कोई नहीं जानता। एक बहुत ही बड़े पहाड़ पर बने हुए एक आलीशान विला जो कि कई हद तक ग्लास से बना हुआ था, दिन में सूरज की रोशनी से यह विला पूरी तरह चमक उठता था। आसपास गाने पहाड़ और जंगल, एक बहुत ही बड़ा फार्म हाउस जिसकी सिक्योरिटी कमांडो ड्रेस में कई सारे वेल ट्रेन्ड बॉडीगार्ड कर रहे थे। बॉडीगार्ड के बाद कई सारे खूंखार जानवर की एक लेयर उस पूरे विला को चारों तरफ से घेरे हुई थी, जिन जानवरों में भेड़िए, पैंथर और कुछ टाइगर्स के बाद जंगली कुत्ते थे जो कि एक सेकंड में ही बड़े से बड़े हाथी को भी मार गिराए और खूंखार जानवरों की उसे सेना के बाद और भी ज़्यादा स्ट्रांग बॉडीगार्ड्स के लिए। कुल मिलाकर यहाँ सिक्योरिटी के तीन लेयर थे। अचानक ही इस जगह पर काले रंग की गाड़ियों का एक बहुत ही बड़ा काफिला दाखिल होता है जो कि मेन एंट्रेंस से होते हुए तेजी से विला के अंदर दौड़ रही थी। आगे सिक्योरिटी की लगभग टेन गाड़ियां बीच में आशी और युवान खन्ना के विवान खन्ना एक बहुत ही लंबी रोल्स रॉयस गाड़ी में बैठा हुआ था और इन गाड़ियों के काफिले के पीछे भी लगभग सिक्योरिटी की टेन गाड़ियां। अचानक की गाड़ियों के आते ही सभी बॉडीगार्ड काफी तेजी से विवान को सैल्यूट करने लगते हैं। आशी अपनी हैरान नजरों से उस पूरे विला को गाड़ी में बैठे हुए देख रही थी और इतनी टाइट सिक्योरिटी को देखते हुए आशी हैरान होते हुए अपने आप से दिल ही दिल में बोली, ओ तो ये है इसका काला साम्राज्य, यानी कि इस रावण की लंका। इतनी टाइट सिक्योरिटी के बीच इस मारना आसान नहीं होगा, लेकिन इसे खोखला तो मैं कर ही सकती हूँ। Thank you psycho मुझ पर भरोसा करके मुझे वक्त देने के लिए। अब तुम देखते जाओ मैं इसकी लंका में कैसे आग लगाती हूँ। अब थोड़ी ही देर में विवान खन्ना गाड़ी से बाहर निकला, उसके साथ ही युवान भी। इसके बाद विवान ने अपनी आंखों से युवान को कुछ इशारा किया, जिसके बाद युवान ने अपना हाथ बढ़ाकर आशी को बाहर आने के लिए सपोर्ट करते हुए कहा, come with me cutie pie. इस वक्त उसके चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान थी जिसे देखकर आशी धीरे से अपना हाथ आगे बढ़ाती है, लेकिन फिर कुछ सोचकर वह युवान के हाथ को छोड़कर दरवाजा पकड़कर गाड़ी से बाहर निकली और ये देखकर युवान के हाथों की मुठिया कस गई। उसे बहुत गुस्सा आने लगा था, जिसका अंदाजा उसके डैड को भी हो गया था, लेकिन विवान ने अपने बेटे के कंधे पर हाथ रखकर इस आंखों से कुछ इशारा किया, जिसके बाद युवान थोड़ा शांत हुआ। अब विवान खन्ना आगे आकर बड़े प्यार से आशी के कंधे पर हाथ रखते हुए बोला, तो आशी बेटा, ये है मेरा विला और आज से तुम्हारा भी, अब से तुम हमारे साथ यहीं रहोगी और यहाँ तुम हमारी प्रिंसेस हो जैसे युवान हमारा प्रिंस है। यहाँ तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो सर्वेंट हर वक्त तुम्हारे लिए मौजूद रहेंगे, चलो अंदर चलते हैं। इतना कहकर युवान आशी को अपने साथ अंदर ले गया। पीछे से जीवा अपने चेहरे पर तिरछी मुस्कान लिए मन ही मन में दांत पीसते हुए अपने आप से बोला, बेवकूफ़ इंसान तो नहीं जानता तू किसे अपने साथ ले जा रहा है, वह चलती फिरती तबाही तू खुद अपने साथ लेकर आया है, अब तो तेरा भगवान ही मालिक है। मान गए आशी, तुम सचमुच मेरी बहन हो। इतना कहकर जीवा भी उन लोगों के पीछे पीछे विला के अंदर दाखिल हुआ। यह विला जिसकी खूबसूरती की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम थी, यह तो बिल्कुल एक पैलेस लग रहा था। आशी पूरे घर में अपनी नज़र दौड़ाते हुए चेहरे पर मीठे से मुस्कान लाते हुए विवान से बोली, यह तो बहुत खूबसूरत है अंकल, लेकिन मैं अब बहुत थक गई हूँ, मुझे रेस्ट करना है। ओह जरूर जरूर बेटा, क्यों नहीं मारिया, कम here. Vivaan के ऑर्डर पर एक लगभग थर्टी फाइव साल की औरत जल्दी से दौड़ते हुए उनके सामने आई, जो कि शायद एक इंग्लिश लेडी थी। अब विवान उसे आशी से मिलवाते हुए बोला, मीट my नीस आशी आज से यह यही रहेगी, लेकिन याद रहे यह मेरे लिए मेरी भतीजी नहीं बल्कि मेरी बेटी है और उनकी हर एक डिमांड को पूरी करनी तुम्हारी ज़िम्मेदारी है। अगर उनकी शान में कोई भी गुस्ताखी हुई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। आज से इनकी पोजीशन हमारे प्रिंस युवान के बराबर होगी और आप लोग इन्हें प्रिंसेस कहेंगे, ओके? अब जाओ और इन्हें इनका कमरा दिखा दो। Yes king, come with me princess. कहकर मारिया आशी को अपने साथ ऊपर उसके कमरे में ले गई, जहां की सजावट देखकर आशी पूरी तरह हैरान थी। यह सचमुच एक पिंक कलर का प्रिंसेस रूम नजर आ रहा था, जिसकी खूबसूरती देखते ही बनती थी। एक बड़ा सा हेड क्राउन बेड जिस पर पिंक और क्रीम कलर की बेडशीट बिजी हुई थी। मारिया ने आशी को कमरे में लाकर बड़े ही रिस्पेक्ट के साथ पूछा, प्रिंसेस आप फ्रेश हो जाइए, मैं आपके लिए कुछ खाने के लिए भेजती हूँ। आपके वार्डरोब में आपके लिए ड्रेसेस और आपकी ज़रूरत का हर सामान पहले से ही अरेंज है। वैसे आप नाश्ते में क्या लेना चाहेंगी? प्लीज़ आप अपनी पसंद और नापसंद मुझे बता दीजिए, मैं ध्यान रखूंगी। और मारिया की बात सुनकर आशी उसे अपने खाने का मेनू बताकर वहां से भेज देती है। आपको कमरे का दरवाज़ा बंद कर पूरे कमरे को अपने इविल नज़रों से देखते हुए बोली, वाओ इतनी अच्छी खातेदारी, I am impress. वाह मान गई साइको तुम्हारे दिमाग को। Flashback. So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सके। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।